तो जो कर्नाटक कर्नाटका युद्ध हुए थे, इसमें हुआ क्या था, क्यों ये हुए थे, इसका रीज़न ये था कि जो आप मतलब कि जो दो पावरफुल फुल देश थे, जैसे फ्रांस, है ना, एक फ्रांस था, एक ब्रिटिश था। दोनों में क्या हुआ, जो ब्रिटिश था उसका कब्जा कहाँ हो गया था, ये तो यहाँ था ब्रिटिश, है ना, इसने स्टार्ट कहाँ किया था, सूरत में। लेकिन ये जो फ्रांस था इसका कहाँ पे हो गया था, एक कर्नाटक में, एक हैदराबाद में। जिसके कारण क्या हुआ, यहाँ पे जो ब्रिटिश सरकार थी, ईस्ट इंडिया कंपनी, यानी कि 1600 में ये ईस्ट इंडिया कंपनी इस्टेब्लिश हुई थी। और ये क्या हुआ, ये इनसे चिढ़ती थी। चिढ़ती किससे थी, मतलब फ्रांस से। क्यों? क्योंकि उसका यहाँ पे शासन हो गया था, जो उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं था। इन लोगों को बिल्कुल ये एरिया में शासन करने वाले लोग पसंद नहीं थे, यानी कि फ्रांस बिल्कुल ब्रिटिश को पसंद नहीं था, जिसके कारण उन्होंने तीन कर्नाटिक युद्ध किए और जिसमें से ब्रिटिश जीता और यहाँ से उसने अपना राज यहाँ भी अपना बना लिया। लेकिन असली मोड़ वहाँ पे आता है, कहाँ, जो दो और युद्ध मेन युद्ध हुए थे, सत्रह सौ सेवनटीन फिफ्टी सेवन और सेवनटीन सिक्सटी फोर, ये दो मेन ऐसे युद्ध थे जिसने अंग्रेज़ों के शासन को और भी मजबूत कर दिया था। सेवनटीन फिफ्टी सेवन में कौन सा युद्ध था, बैटल ऑफ प्लासी, और सेवनटीन सिक्सटी फोर में बैटल ऑफ बक्सर। ये दोनों युद्ध ने तो अंग्रेज़ों के मतलब कि मतलब अंग्रेज़ों की तरफ बिल्कुल झुक गए थे पूरा देश, इस तरह से स्थिति बना दी थी। तो सत्रह सौ जो फिफ्टी सेवन था, सेवनटीन फिफ्टी सेवन था, इन ये कब हुआ था, किसके साथ हुआ था, नवाब ऑफ बंगाल के साथ हुआ था, है ना। ये प्लासी युद्ध नवाब ऑफ बंगाल के साथ, तब तो नवाब ऑफ बंगाल जो ब्रिटिश के साथ लड़ाई किया था ईस्ट इंडिया कंपनी, वो अकेले थी। लेकिन जो सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर युद्ध हुआ था, उसमें तो बंगाल, अवध, बंगाल और मुगल, ये तीनों ने मिल के लड़ाई की थी, लेकिन फिर भी ये हार गए, यानी ये दोनों युद्ध हार गए, जिसके अंजाम क्या हुआ कि अंग्रेज़ों की पकड़ और भी मजबूत होती गई। और ये धीरे धीरे ये जो अंग्रेज़ थे, इनकी जो ताकत थी पूरे बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई थी और ये धीरे धीरे दूसरे स्टेट, दूसरे जगहों पे भी अपना कब्जा बनाने लगी। दूसरे जगहों जैसे मैसूर, मराठा, सिंध, पंजाब एंड दूसरे जगह, है ना, सभी के साथ ये इसी तरह से जीतता गया और अपनी जीत हासिल करता गया। कौन, ब्रिटिश। और इस तरह से पूरे भारत में अपना, यानी कि भारत के पड़ोसी राज्यों को भी, देशों को भी अपना वो बना लिया था, क्या, अपना गुलाम जैसा नेपाल, बर्मा, अपना अफगानिस्तान, तिब्बत, सिक्किम, भूटान, ये सारे देश भी इनसे हार गए थे, इन सब पे अपना राज कर लिया था। इस तरह से ये जो था पूरे देश में अपना क्या कब्जा कर लिया था, कौन, ब्रिटिश, है ना। अब ये धीरे धीरे क्या हुआ, अब तो ये तो कर ही लिया, लेकिन भारत को किस तरह नुकसान पहुंचाने लगा, किसानों को। हमारे यहाँ का जो कॉटन उद्योग था लगा, वो कॉटन उद्योग माने कपड़े के उद्योग, उसको बर्बाद कर दिया था, है ना। किसानों को किस तरह से, लगान के थ्रू, लगान यानी कि टैक्स वगैरह इस तरह से। और जिसको फार्मर्स जो थे, किसान हमारे यहाँ के बर्दाश्त नहीं कर पाए। हमारे यहाँ के जो और चीज़ें जितने भी सब चीज़ को बर्बाद कर दिया। यहाँ तक उसके क्या मकसद बन गए एक तरह से अब ट्रेड बस नहीं था। अब ब्रिटिश सरकार को ये था कि हमने राज करना है भारत में किसी भी तरह से बस, उसके अलावा हमको और कोई लेना देना नहीं। और इसके लिए वो हर तरह के क्रूर व्यवहार करने को तैयार थे। लेकिन कहा जाता है कि ये नहीं, ऐसा नहीं कि सिर्फ हम 1857 आया तभी एकदम से हमारी लड़ाई शुरू हुई और भारत जाग गया, ऐसा नहीं है। उससे पहले भी बहुत सारे युद्ध हुए थे। युद्ध मतलब इस तरह से आंदोलन चलाए गए थे जिसमें से मतलब कि ये धीरे धीरे आगे की ओर बढ़ता गया और 1857 में बहुत जोर पकड़ लिया था। जैसे कि एक है पराजय। पराजय आंदोलन किन्होंने मुस्लिम लोगों ने चलाया था, है ना। और फिर छोटे छोटे किसानों ने भी चलाया था, जमींदारों ने भी चलाया था। किसके खिलाफ? किसके खिलाफ? ब्रिटिश के खिलाफ, है ना। इस तरह से और भी बहुत सारे हुए थे, जैसे कि 1816 में हुए थे बॉलर और बैरकपुर में 1824 में हुए थे। इस तरह से जो किसने टीपू टीपू सुल्तान के मतलब कि उसमें हुए थे, है ना, इन्होंने कराए थे। लेकिन ये सब क्या हुए, फेल हुए। और मतलब कि और क्या हुए थे इसके अलावा एक आफ्टर कम यहाँ पे आफ्टर कैप्चरिंग पंजाब इन ना 1849 ये भी एक उससे पहले का आंदोलन है जिसमें से हमारे जो गुरु राम सिंह थे, है ना, इनके जो शिष्य थे कूकस, इनको क्या कहा जाता था, कूकस, कूका कहा जाता था। यहाँ पे बहुत सारे कूकस हैं तो कूकस बोल रहे हैं। राम सिंह के शिष्य थे। ये सब किसके खिलाफ, कूकस किसको कहा जाता है, जो मतलब गलत चीज़ों के खिलाफ हत्या, जैसे गाय की हत्या, जानवरों की हत्या करना, इस तरह के खिलाफ रहते थे और उनके खिलाफ आवाज़ उठाते थे, तो उनको क्या कहते हैं कि कूकस। तो ये कूकस क्या करते थे कि पहले उस समय क्या है, बहुत गाय जानवरों की बहुत हत्या होती थी और उसके मीट बना के अंग्रेज़ खाते थे। तो इस सिख जो गुरु राम सिंह थे ये और इनके जो शिष्य थे ये इसके बहुत खिलाफ थे और ये इन्होंने बहुत सारे लोगों को इस तरह के काम करने वालों को मार दिए थे, जिसके कारण अंग्रेज़ जो थे इनके फोर्टी नाइन कूकस को पकड़ लिया और उनको मार दिए। क्यों? इसके लिए क्योंकि इन्होंने बहुत हत्या के खिलाफ इन्होंने आवाज़ उठाई जो रा, राजा सॉरी ब्रिटिश सरकार को पसंद नहीं था। और इस तरह से मतलब ये सारे बहुत सारे आंदोलन थे जो इन्होंने मतलब जो हमारे देश में चलाए गए थे उससे पहले यानी 1857 के पहले पहले चलाए गए थे, है ना।